प्रीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल हेलो स्टुडेंट कैसे हैं आप आपका स्वागत है आपकी अपनी चैनल फिजिस्पी सुमल आठों मैंने बच्छों आज हम स्टेडी करेंगे लैंस मेंकर फॉर्मूला या पे जो है फॉर्मूला और रिफ्रेक्शन रिफ्रेक्षण देन के हैं यह जो पहले हुए जो कि लिए वोनमे कर लिए आपका एंदर कर देंसका बड़ा है जरन ने कि लेख चलहा एदर वाल्य एक थी यह नोगने लिख यह फिल्फेश लाइए लिखफेश सा है फुराह wheels की फिल्फेश से छोगा सिर्फेश माड़ा कि रिखेश लन्स को एयलसा हुआ मैंने लिख दिया है लेंस की ठीकनेस हमने ले ली है तीधिकनेस का लेंस है और इसका डिफ्लेक्टिक्टिव हिएंगे इसका अब एक प्रिंस्पर एक्सिस हम लेंगे जो लेंस के ओप्टिकल से उती ही पास होती इस तरह से यह हमने प्रिस्पल एक्सेश डॉप कर ली है प्रिस्पल एक्सेश पर हम एक ऑब्जेट लेंगे और उसकी इमेज फॉर्म्ट करेंगे इस डियाग्राम को आप बहुत अच्छे से सबजीएगा अगर आपको डियाग्राम क्लियर हो गया आप इस फॉर्मॉली का डेरिविशन बहुत की आराम से कर सकते हैं ठीक है Okay, so first of all, you take an object on the principal axis, that is O, point object, okay. Then one incident ray comes from this object on the first surface of the lens, like this. This is incident ray, that incident on the first surface of the lens. Now, देखेए यह lens जो बना है यह एक circle है, इसको अगर आप imagine करो, इस तरह से कोई एक circle है, उससे काटके यह lens फोम किया गया है, उसका जो center होगा, suppose हमने किया, इधर सेंटर सीवर है विए रेडियर करवेचर आरवर इसकी रेडियर करवेचर आरवर हमने स्पोश कर ली इसी तरह से यह दूसरा सर्किल है दूसरा जो लैंस है इसको हम इस तरह से इमेजिन करें तो यह इधर वाला जो सर्किल है उससे कट करके यह लैंस फॉर्म किया गया है और उस सर्किल की का सैंटर कहा होगा यह सी तू तब ना इस विए रेडियर साफ करवेचर आप दिस सर्फेस विए आप टू ओके ना अब्जेक इस हीर the distance of the offset from the lens is support u okay now you see जब यह रेडियर से इस पर इस पर इस पॉइंट में हमने इस सेंटर से होते हुए एक लाइन रोकी that will be the normal to this surface like this this is the normal of the surface first because we know that suppose this is a circle and this is its center when a line pass through the center it will be normal to the surface of the circle अगर कोई सर्किल है इससे होते हुए सेंटर से कोई लाइन पास होती है तो वह हमेशा जो है सर्फेस पर क्या रहती है नॉर्मल रहती है ठीक है तो यह क्या होगे इस पे सर्फेस पे नॉर्मल हो गया when ray comes from rare and medium to tense and medium it bends towards the normal so amit ray किस तरे से होगी like this this is amit ray it looks like come from this point we can imagine only this ray here it is not actual ray it is imagery ray okay then this is amit ray ऐसा लग रहा है यहां से देखें कि इस यहां पर कोई point है इससे रुख होती हुई यह पास हो रही है ठीक है और एक रे इस तरह से जाएगी जो ऑप्टिकल से होती हुई जाएगी वो बिदाउट रिफ्रेक्टेट तीदे निकल जाएगी दोनों रे ने यहां मीट किया तो इस point की object की इमेज है वो कहां पर हुई आई आई डेश पे ओकी इमेज कहां होंट हो गई आई डेश पे एक रे यह यह आई इस तरह से रिफ्रेक्टेट रुए यह निकल गई दोनों यहां मीट हुई यहां पर जो है और की इमेज के लिए क्या काम करेंगी औबजेक्ट का काम करेंगी किसका काम करेंगी इसका काम करेंगी इस सर्फेस के लिए ये क्या है औबजेक्ट अब ये सर्फेस की इस ऑबजेक्ट की दूसरी इमेज बनाएगी डट विल बी दा आइनल इमेज अब वह हो इमेज कैसे बनेगी इस सर्फेस पे यह इस तरह से इंसिदेंट zurसे बिए अब इस पर हम पहले नॉर्मल जो कर ले वही center से होती हुए एक line draw करेंगे that will be the normal to second surface इसका center है center से होती हुए line draw की बहुत ध्यान से समझी अगर diagram आपको clear हो गया तो आप derivation आराम से कर लेंगे this will be the second normal normal to the surface of the second आप यह आई आपकी incident ray यहां से यहां तकी incident ray dancer से अब यह कहां जा रही है rare medium में जा रही है तो क्या होगी normal से क्या हो जाएगी दूर चली जाएगी अगर ray dancer से rare में जाती है तो वो normal से और हो जाती है और अगर रेर से dancer में जाती तो नॉर्मल की तरह देंड हो जाती इसको ध्यान रखिएगा मिश्या तो अब यह कैसे हो जाएगी इस नॉर्मल से और हो जाएगी और यह कहीं यहां पर जाकर इस और इस ऑपजेक्ट की है जो इस लैंस के लिए उपजेक्ट का काम कर रही है उसकी फाइनल इमेज कहां बन जाएगी यहां आई पर चैश तो यह आई जो है और इसके लिए इसकी इमेज यह है इमेज जो आई-डेश वनी है उसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी पस सर्फेस से हम डिस्टेंस ले रहे हैं यह देखिए आई-टेंस कितनी हो जाएगी suppose V' यह वाली, ठीक है? अब यह distance, जो second surface से, के लिए यह काए का काम किया है? object का काम किया है, तो यहां से, यहां तर की distance कितली हो जाएगी? जो object थी, second surface के लिए object वाली distance इस V' में से T को हम माइनस कर देंगे, तब यह second surface से I' की value आजाएगी और फाइनल वाल वैल्यू आई की जो है सेकेंड से कितनी यह हमने सपोस्ट कर दी इस इस भी ठीक अब देखें देखें आपने एक पॉर्मुला पिश्ली वीडियो में देखा होगा जो हमने निकाला दक है सइसरे इसके पे उसके लिए इसके लेटी इस तरह था निए इसके लिए इन फॉर्मुला रैक था फॉर्मृस है ड्राइब किया था ? एन अपोन वी माइनस ओन आपोन द ऑफ उस एकोर द इन माइनस ओन एको फॉर्मॉला से हम आप्लाई करें है फिस सबसें के लिए फिस सेकें सबसें के लिए ठीक तो जो है इस फॉर्मूले को हम इधा करें लिखते हैं इसको फॉर्स सर्फेस के लिए एपलाई करते हैं रिफ्रेक्शन एड़ दा फॉर्स सर्फेस रिफ्रेक्शन एट दा फॉर्स सर्फेस क्या होगा एड़ अपॉन वी एड़ वी कि लिए देखें वी की जगह हम निक्या लेंगे हम यहापे वी डेश इमेज आई डेश बनेगे फॉर्स सर्फेस से वी की जगह जाएगा वी डेश minus 1 upon u की जगे यू ही रहेगा lens का refractive index n है और radius of curvature first surface की कितनी है r बन है r की जगे क्या ले लेंगे r n upon b dash minus 1 upon u is equal to n minus 1 upon r this will be equation 1 you want equation बजाएगी first equation ठीक है r बन है r2 क्या है radius of curvature है ठीक अब second surface के लिए reflection at the second surface second surface के लिए देखे फिर यह formula एपलाई करेंगे यही वाला n upon v minus 1 upon u is equal to n minus 1 upon अब n upon v अब v क्या होगा इसके लिए यह जो object or की image बनी है i dash से इसने second surface के लिए object cover किया है तो यह value तो आपकी होगी second surface से i dash की u और जो image फार्म होगी है i वो second surface से वो value हो जाएगी v तो n upon यह हो जाएगा आपका n upon अब n भी टी n की जगह अब देखने यहाँ पर light क्या है air से glass में जा रही अब यहाँ जा रही है glass से air में तो n की जगह हम क्या लेंगी 1 upon n क्यों? क्योंकि हम जानते है a and g is equal to क्या होता है 1 upon g n अब light जो है air से यहाँ जा रही थी glass में अब जारी है glass के air ठीक है 1 upon n kौन v v की जगह क्या लेंगे v की जगह हम v ही लेंगे second surface से image की distance v है minus 1 upon u u की value क्या लेंगे अब देखे second surface से यह जो image है जो second surface के लिए object का कार कर रही है यह कितनी हो जाएगी यहाँ से यहाँ तक v dash है और इतनी t है तो t minus कर देए v dash minus t हो जाएगी इतनी हो जाएगी v dash minus t is equal to 1 upon n minus n की जगे क्या 1 upon n लेंगे ठीक है और r की जगे अब second surface है इसकी radius हो पर वी चाथिती है i2 इसकी जगे i2 ले लेगी ठीक अब देखें इसको फोड़ा सा स्वर्व करते है यह जो हमने अपने आपको कई बार बता चुके है जो आपकी course में lens है वो बहुत ही खिल lens है देखने में आपको लग रहा है एकना मोटा है लेकिन यह बास्तर में बहुत ही खिल lens है like a line खिक है तो T की value जो है V की value जो है उसके comparison में क्या होगी बहुत ही small होगी we can write T is very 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 less than V then we can neglect T in comparison to V or V dash खिल then we can write this 1 upon N V minus 1 upon V dash is equal to 1 minus N upon N R 2 चीक है N से हम multiply कर देगे तो यह आपका हो जाएगा 1 upon V minus N upon V dash is equal to N minus 1 upon 1 minus N upon R 2 हो जाए रही है चीक है बहुत है 1 upon V minus N upon V dash 1 minus N upon R 2 अब यहां से हम इसको ऐसे भी लग सकते minus N minus 1 upon R 2 this will be equation 2 this is equation 1 आपको दिखाए दे रहा है यह बहुत रिची पर होगी है अब हम इधर इसको एरेज कर देते हैं तो इसको equation 1 और 2 को add करेंगे इस डाइग्राम को जो है हम एरेज कर देते हैं यहां पर जो है स्पेस थोड़ा सा कम है इतना किलियर हो गया ना तो अगर डाइग्राम किलियर है तो आज़ी का डेरिविशन में कोई रिपकत नहीं इस पहुत ही इजी है ठीक है इसकेशन 1 वन गे इसकेशन 2 वन गे आपका फॉर्मूला पहले आप ड्राइब कर चुके उसी फॉर्मूले की है से हमने इकेशन 1 & 2 बना लिए एडिंग इकेशन 1 & 2 दोनों इकेशन को हम एड़ कर देते हैं अब देखे एन अपॉन वी डाइस माइनस 1 अपॉन यू फूरा ही डिखलेट है तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा एन अपॉन वी डैश माइनस 1 अपॉन यू इसमें दूसरी केशन एड़ की है 1 अपॉन वी माइनस एन अपॉन वी डैश और इस इकल टू पर्स्टी केशन में है दूसरी केशन समने एक कर केश्ची अब इसमें देखे यह प्लस का है यमाइनस का छाएगा यह के रहा जाएगा ओन अपॉन एन उसकल टू यहां भी है यहां भी है तो इसको आप बहाण कार लीजए पो उन पॉन कर लिए this will be 1 upon R1 minus 1 upon R2 ठीक है, 1 upon B minus 1 upon U is equal to N minus 1 1 upon R1 minus 1 upon R2 this is the equation 3, जो नो को first equation, second equation को अट किये equation 3 मित ले, ठीक अब suppose कीजे suppose if अगर कोई भी object जो है, infinity पे convex lens उसकी image फॉर्म करेगा तो कहां फॉर्म करेगा, focus पे infinity पे अगर object है तो उसकी image कहां फॉर्म होगी convex lens फॉर्म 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 उस condition में, U की value कितनी लेगी हम, infinity when object is situated in infinity image form at the focus, when B is equal to F V की value, depth की इक लोगी ठीक, अब देखे V की जगे हम क्या रखते है F, U की जगे, infinity इस फॉर्मूले में तभी आपका क्या होजाएगा 1 upon 1 F minus 1 upon infinity is equal to N minus 1 1 upon R1 minus 1 upon R2 क्यों हो जाएगा 1 upon infinity जाएगा 0, इसको हटा देगा यह आपका फॉर्मूला क्या होजाएगा यह आपका फॉर्मूला होजाएगा 1 upon F is equal to N minus 1 1 upon R1 minus 1 upon R2 उपर देखें यह फॉर्मूला ड्राइग करना थाना है इस इस दा लेंस्मेकर फॉर्मूला है यह ना 1 upon F is equal to N minus 1 1 upon R1 minus 1 upon R2 इस इस दा लेंस्मेकर फॉर्मूला यह फॉर्मूला और रिफ्रेक्शन वाइए इन लेंस्मेकर अब देखें यह अगर हम इसके equation 4 डालने तो equation 3 और 4 को compare कीज़े equation 3 और 4 को compare कीज़े दोनों की right hand side same है तो left hand side क्या हो जाएगी equal हो जाएगी right hand side same है left hand side equal होगी comparing equation 3 and 4 comparing equation 3 and क्या मिरेंगा मैं 1 upon b minus 1 upon u is equal to 1 upon f एक और formula जाएगा 1 upon b minus 1 upon u is equal to 1 upon f इस formula के लेंस formula इसको के कहते है Lens formula ठीक है तो यह देखे आपके अब आपके कोर्स में जो है झिस वाएगी जाहीं तो जो जाएगीम क्योंके है पर्टलख़ के इस अच्च्च्क फ्रेशएग्यों थाएगीम कर payment भायद स disp longer